इन वर्ड ग्लाश टीम उन्हों नहीं पता दिया के वे इंडिया ने एंगलेंड की बजा के रख दिया यार नो कोईली नो शरह सायर नो केल रहूल नो जस्परत मम्रा उसके बावजूद ठुकाई कर दी है सही तरह से एंगलेंड की यार दूर जुरेल रिमेंबर दा नेम क्या खिलाडी है यार प्रेशर सिचुएशन का मास्टर है यार टर्निं मुश्कल से मुश्कल में डालो वो उससे अच्छे से अच्छा बाहर निकल के आ रहे है यार च्छके मारने वाले खिलाडी को रोकना पड़ रहा है वो डिफेंस अच्छा कर रहा है पैसर को अच्छा खेलने वाले गिल को स्पिनर को खेलना पड़ रहा है वो अच्छा खे कर मैं हिट मैन को बुला देंगे बट हिट मैन का बहुत कंट्रिबूशन होता है यार हम लोग जंक्सर्ट की इक्साइटमेंट पे ज्याती कर जाते हैं उस बंदे का बहुत बड़ा कंट्रिबूशन है यार आज भी उसने कमाल की बारी खेलिया और आप चेक करो कि जब से वो खिलाडियों के साथ सीरीज जीतना बले होम गराउंड पे हर को यह करनामा नहीं कर सकता यार और बाप बाप ही होता है यह तो कंट्रम है तो टीम बन गी जो कि दिनिया में किसी पी टीम को हरा सकती है इंटिया जन्मन में बाप बन गया हुआ सारी क्रिक्ट का मैच की लिए महाली बिदल के रख दिया जीता है जीता है साथ में सीरीज भी जीत लिए और गेम इंगलेंट के लिए सेल्ट कर देने नहीं चाहिए बैसबॉल इन्डिया को गिफ्ट करके जाने चाहिए कि आप आप सास्टेस क्रिकिट खेलते और आप रोच्चिरमा की कंटन सी ब जिस लड़के को बैटिंग पे बेचता है वो खेलता है जिस लड़के को बालिंग पे लेके आता है वो विक्र लेता है जहाँ पर शुबम गिलका जो हो जिकर करना चाहूंगा आज मतलब मैं कहता हूं एक रॉक स्टार प्लेयर है मतलब दुनिया की वह टीम बन गी जो कि उसको बात कर है पर रोयचरम आउट हो गया जाजवाली भी आउट हो गया सरफराज बेली बाल पर आउट हो गया लंज के बाद दो बाल पे दो और वह रजजत पाड़ेदर साहब को तो में अब क्या ही बात करूं या वह भी चलते बनें लगा यार इंडिया ट्रबल में दुर्व जो रहे लास्ट बेट्समैन है उसके बाद कुल्दीव यादव बाकी है कुल्दीव यादव ने पिछली बारी में 130 बालें खेली यार आप इमेजन गरो वो बंदा जो बेटेंग बोलें कोई आर्ट राउंटर नहीं है उसके बावजूद क्या डिटर्मिनेशन है माइंड ब्लोइंग किसम का यार मैं हैरान हो करेंगा यार मैं नर्विस था मैंने का देखूं ना देखूं क्या करूं बड़ी सिच्वेशन डबल ती यार यह मुझ से देखा नहीं जा रहा क्योंकर आप जंक्स्टर हैं जोग खेलानी आपको के बड़ कंडिशन ऐसी थी मेंच की मैंने का यार यहां से मेरा दिल तूट जाएगा अगर दुर्फ जोलेल ना कर पाया थोड़ा दोड़ा मैं देखता रहा इसे यासे करके है फिर फाइनली जिस तरह से गिल ने एंड में अटेक किया उसने भी अपने अंदर ऐसा रोक बड़ सुमन गेल जिस तरह की फार्म करडिशन और मतब और नंबर चेंज करने के बाद जो रोलोज के साथ हो रहा था सेलूट है भाई उस बंदे को भी उसने भी कमाल किया अपने आपको रोके रखा पता देखो आपको अंटरेस्टेंड होना कि यार मैं हूं मेरे बात को यहां डेबूटेंड से यार बी टेम में भी खेले हुए प्लेयर होते हैं यह सी डी टीम है यहां इतने डेबूटेंड से हैं रजजत पाड़ेदर साथ जो होना ना उना बराबर है बड़ उसके बावजूद इस तरह से इंगलेंड को हराना मतब जब से वो दुर्वजु आपना बड़ा रोटी पार्टी तुम लोगों के लागी घ्र क्या पार्टी घ्र पर उसके बाद डगेट नहीं आप भी अच्छा खेले हो इस मैच में रूट ने अच्छी खेली तो अच्छा है मेरा इंगलेंड के लिए भी दुल्हुश है कि हमें एक अच्छी टेश्रीज देखने को मिली बहुत जादा रैंक टर्नर हो जाते हैं दूसरे तीसरे दें टेस मैच हतम और होता वन साइड इंडिया तो उस तरह से भी मज़ा ना आता तो काफी सारा क्रेट इंगलेंड को भी जाता है जिसने सीरीज में इस लेवल की फाइट की है अपने जंग बालिंग अटेक के साथ बहुत काबले दी दे तो बहुत सारी क्लिफिंग आप गुरों के इस सीरीज में आपके वेचे से अच्छी फाइट देखने को मिली और एक अच्छा मज़ा आया बैंस्टोक ची कैप्टन सी कमाल थी बेटिंग वह अच्छा नहीं कर पाया मज़ा अगला टेस्मेच में मुझे लगते एक साइटिंग होगा देखने के काबल होगा जिस तरह पुद कुद की में लूँ टिसी फाइनल खेलने सा रोग रहा डोट देसरे द किया और चांद चंक सा वहाधा नहीं एक है पाकिस्तान के इधर आएगा इधर पिंडी की फ्लैड कुछू के उपर बापर का गंटा बजाएगा और चला जाएगा बेटा वो इंडिया है वह द्याते हैं पकड़ वह दरिपकड़ के बैसे तेरे जैसे जो आँऑ बैन के प्रभाटिया नहीं कर नहीं हम उब अधर कुछ आ रिकते हैं नहीं पुछ उब्हूट्टीन लेकर, वेक्षी वालीं की है, लिया था उसने लेकिन फ़साया पजोया कोई नहीं था वो दमाग में इता आप दो एक हम इस पनारांज ज्यादा होते यह बंदे के दमागी चीजिए ओती है इंद्य इंडिया यह टेस्ट मैंच जीत गया है इंडिया ने गंटा भॉजा दिया निटीय ने ने बता दिया को यह फघल जी अपकाण निकल बाहर यह जो पाकिस्तान में कुछ गंते हैं जो दो दिनका पख़ास कर देए बैठके तो इस टेस्ट मैच को हरेगा पीछे जा चुका हुआ है डॉमिनेट इंग्लेंड कर रहे है उतर दो दिन इंग्लेंड डॉमिनेट करने वाला आज इंग्लेंड ठोक गया है चोथे दिन में दूसरे सेशन में इंग्लेंड ठोक गया है इंग्लेंड का पकड़ के बजा दिया इंडिया ने इंग्लेंड को पकड़ के इंडिय की बात आक्पी बैसमार को इंडिया ने पखर के लुदक दी आ आपकी बैसमार को पख़र पर दिया ने उनका घंटावारक आर या भा संस पार्व भार आपका पाथ में निशने खुछ लुग्ए आज बावे नहीं नहींट बोलोब यार यह तो विदाउट गुम्रा उन्हें डॉमिनेट किया यार शरम कर लो थोटी सी 145 में वो आपको आल उट कर रहे हैं विदाउट गुम्रा विदाउट कोली ना आयर है ना राहूल है ना पंत है ना शामी है अक्षर पर टेल भी नहीं है भाई उन्हें डॉमिनेट करती है उन्हें पकड़के बजा दिया आपकी यंग इंडियन टीम ने भाई जन हिस्ट्री क्रियेट की है लिखा जाएगा इस्ते हास में कि विदाउट विराट कोली इंडिया ने इंगलेंड को पकड़के बजा दिया था इंडिया की बैटिंग को ट्रैप करना बड़ा इसी है तो करना ट्रैप ठुक्यों गें और फिर बया यूदी या इंडिया ने आपकी पकड़के क्यों फिर इंडिया के आगे हार जाते हो पहला टेस्माई तो आप लोग जीत गे थे वह लोलीपोब नाना चलता उस दिन त गया हो था अच्छाम आज मैं ऑज इंडिया ने सीरीज विन कर लिया क्या कहना चाहेंगे आप आज कितना खुश्या आप इंडिया ने अपनी तबाइगी की बैटिंग की रोई शर्मा ने जैस वाल ने ओर आलम की टीम के हवाले से क्या कहेंगी आज पहले तो बहुत-बह बहुत मुबार्ग बात हो इंडिया को इनने सीरीज अपने नाम की है वह भी उन लोगों से जो कहते हैं कि हम बैस्ट बॉल के बाप हैं और जिसना थे बैस्ट बॉल को इस पोज़ कर दी है और आई होप सो के आगे भी जो इन्या टीम है वह ऐसे ही दिखने को मिले हम लोगों दिया गया तो वह नबे करकर जा रहा है मतलब इनकी पार्नर्शिप्स ऐसी डिवेलप होई है कि देखकर मज़ा आता है कि मैच हो तो ऐसा हो वैसे बहुत हार्ट से परफॉर्म करते हैं पैशन नजर आता है क्रियोसिटी नजर आती है कंसिस्टन रहते हैं वह लोग और बा को भी हम लोग चैवलब जैबट ऑपार्फार्मकरा रहे हैं किया और आज तक भी ओन्वाधार्म करें किया चैसने को क्रते वेंडिए दिखाए हैं और कमसगम उनके जो जूनियर्स हैं जो आए हैं यहां टीम में वो ऐसे नहीं हैं कि वो अगर रोहेशन में परफॉर्म नहीं करें तो उनको गाल यह निकालना शुरू कर दें कि वहारा सीनिर परफॉर्म नी कर लेकिन उसमें इतना बूस्ट किया हुआ है कि हम परफॉर्म करें कम सकंप हमारे बाबराजम ने जो आज मजबूर हो कहते हैं कि इस अच्छा अच्छा यह लोग परफॉर्म करते हैं कि दिल्खुश होता है देखकर और आप खुछ समझ ले मैकि यहां पर इन्हें नहीं बख्चा यहां पर इन्हों ने नहीं अच्छा तो टी-20 World Cup में किसका कप है कप Ooh इंडिया के नदर तो हम मेंं इंक्र एक्टान भी कर रहे Thanks to मैं आजतक नहीं जी सकें इंगलेंड को वह तन्हнакоंनी वौर कि राकक दिया को इन्हें देवा स्बाइस अंगलेंड कांडी ऐनों कुर TC Costa मैश क्यान है यह 5 मैच पड़ा मैस योड़ा आप खुछल लनन के तो ऑगा मैस का क्या हूं इंडिया पुछ सब्सक्राइब यह बाप बाप ही होते हैं आप तो इंग्लाइड को छोड़ देना चाहिए बेसबॉल अडिया को गिफ्ट करके जाने चाहिए बैन का फोक्स नाव बैन का मकलम बैटा कोई भी नहीं चला इदर जितनी भी बैसबॉल की फिरें अंदर बचे हुए ना इस खतम हो गया अब सिनफ हर जगह एक यह चीज़ का नाम होगा जैस्वाल जैस्वाल बैसबॉद्वाल वाला चकल खतम हो गया इन चीज़ों से बाए सर्फराल संज्झ वह जुबार जिसमें जप्तान रहत च्छमा इन लेक्टिध की वग़ा से रिक्टव कं बार बसमार मैं काता हूं उस वन्थे की वज़ा से यह टन्सफाइब गूंचि कोई पर रहा है उसकी वजह से आप यह टेस्स मैच जीते हो उसकी वजह से आपने नाम कर लिया मैच और अपनी सीरीज में अपने क्या कहना चाहिए जिससे स्टार्ट रोई शर्म आए वह भी आउट हो गे हाफ संचुरी करें जैसोल है उन्होंने परफॉर्म नहीं हुआ पर सर्फरास खाना आए जिरो में एक कोई स्कूर नहीं है गेंट के लिए आउट हो गे जैजा है उन्होंने कोई परफॉर्म नहीं किया पिर शुम्मिन गिल आ गे शुम्मिन गिल ने अपनी वही पर करार रखी उन्होंने एंड तक मैच को ले गे और आज उन्हों विन कर द जडेजा और सर्फरास मैं तोड़ा से डर गया मैंने का यार अब जो है ना गेम मुश्किल हो गई है क्योंके शुम्मिन गिल यह था कि प्लेयर अच्छा लेकिन उसमें इतना प्रोसा नहीं था कि यार यह टिक भी जाएगा लेकिन उसके बास शुम्मिन जिस तरह से कैरी क अब पाप्तानी में इंडिया चोता मैच तीसरा मैच जी चुके है अगर बात करें पहले बदी-बस मैं आपकोते कशेड़ा अब कहां प्र हैं बेस्टींग इन्डिया फ्रूछ की बात करते हैं जिस भूल के लिप किया गेंगे सारे कुल्दीब यादव एश्विन क्या गेंग बॉलिंग के हवाले से यार बिल्कुल आसा यह देखो के बातें करने साम मैच नहीं जी सकते हैं अगर आपने मैच जीतना है तो ग्राउंड में परफॉर्म करके दिखा हो इंडिया वालों ने क्या कि उन्होंने पाँच नहीं इंग में तीन आउट बेकिन अवराल इंडिया ने साही डोमिनेंट की है आप इंडिया की बालिंग डिखलो आप इंडिया की बैट्टिंग देखलो इस लड़के को बैटिंग में अच्छा केला सैकन इनिंग में फॉर्टी टु गी उसने खुच भुद शा तरह कर दिये शम्मन गिल चल गया दुरूव चल गया तो बहुए ऐसा ही होता है अगर आपने जीतना है तो आपकी पूरी टीम को खेलना बड़ेगा तर देखे यह है टीम होता है यह टीम वर्क होता है और रोई शर्मा अभी तक जितने मैच चुदर टीम वर्क से जिते हैं सह उनकर एक भाई स्वांन चलता होता है और दोसर चलता दूसर चलता तीसा चलता चुदर बालर भी की लेते हैं आज उन्होंने दिखाए आज के ये होती है कप्तानी और ये होती है टीम वर्क और टीम वर्क है शुमन गिल आइंड तक चले और उन्हें अपनी विकर को बरकरार रखा जिसना आउट मुझे भी लाग रहा का शायद आज इंडिया अपनी सेरी हार जेगा मगर नो डाउट सर आगे रोई शर क्रॉली ने 50 कर दी बॉलिंग में सिर्फ बशीर लगा रहा मतलब को तीसरा बंदा चला ही लेकिन इंडिया की साइड से असानी है इंडिया का आप ओपनिंग से लेके 11 नंबर तक देख लो बैटिंग लो बॉलिंग दो जो लुड़का भी आता है अगर आपने टेस्ट मैं जीतना है तो मेरे भाई आपको एजा टीम बनके खेलना पड़ेगा आपको यूनिट बनके खेलना पड़ेगा वो चीज़ इंडिया ने दिखाई आपने बड़े अच्छी बात की है कि रोच्षिर्मा की कैप्टमसी बहुत एक्सेप्शनल जा रही है बही है आप आज मैज है आज इंडिया ने सीरीज विन कर लिया क्या कहना चाहेंगे आप आज कितना खुश आप इंडिया ने अपनी तबाई की बैटिंग की रोई शर्मा ने जैस वाल ने ओवराल की टीम के हवाले से क्या कहेंगी आज पहले तो बहुत-बहुत मुबारक बात हो सब्सक्राइब कर लेकर अब तक देख लें इंडिया कभी नहीं चुका और नहीं कभी चुकेगा जितना अचनों ने परफॉर्म कर दिया है इतने डेबुटन एड हुए हैं इस टेस्ट मैस्ट के अंदर और वह एक से बढ़कर एक निकले हैं कोई 600 पूरे कर रहा है कोई क किट कीपर है तो इसको बैटिंग का मुका दे दिया गया तो वह नबे करकर जा रहा है मतलब इनकी पार्रशिप्स ऐसी डिवेलम होई है कि देखकर मज़ा आता है कि मैच हो तो ऐसा हो वैसे भी टीम ऐसी है जो कि बहुत हार्ट से परफॉर्म करते हैं पैशन नजर आता है क्रियॉसिटी नजर आते हैं कंसिस्टन रहते हैं वो लोग और बाप बाप ही होता है यह तो कन्फर्म है अच्छा रहे हैं रोई शर्मा की कप्तानी कैसे लगए कि टेस्ट मैच हाड़े और आज तीन मैच हो जीते हो रहे हैं अपने सीरीज अपनी विन का ली उसके बाद ह शर्मा ने कप्तानी ओर आज बैटिंग में बरी अच्छी परफार्म की हैं इंडिया के एशीवन की स्पिनर की बाद कर वह भी को बना रहे हैं कुल्दीव यादर की बाद के वह बीघ्ज़ बियू आए च्छे परफार्म कर रहे हैं क्या कहींगी ओवराल आज तक हमने ऐस बैटिंग ने देखिए यह इतना अच्छा परफॉर्म की अपनी सीरिज अपनी विंग किया है तो जारी सी बात है कप्तान ने एक सेंस्ट्री तो लाजमी किया है जैस मैचिस के अंदर अपनी टीम को काफी बूस्ट करते वे दिखाए दिया है और कमजगम उनके जो जूनिय कर सकते हैं किसी को भी आपने इतने बड़े-बड़े टालर्णस की बात किए दिखान की बात कि बात किया है तो मतलब के देयर लाइक ब्लेस्ट बैट्समैन और बॉलर हैं यह लोग और इतना अच्छा यह लोग परफॉर्म करते हैं कि दिल खुश होता है देखकर और आप कुछ समझ लें कि यहां पर इन्हों नहीं नहीं बख्चा तो टी टूटी वर्ल्ड कप में किसका कप है कप वो इंडिया के नदर तो हम इंडिया के यहार रहीं कर रहता हैं हम आज तक नहीं जी सकते हैं इंगलेंड को वार कदी है ने 4 मैश कैला है तो आप समझे के बाप बाप ही होते हैं आप तो इंगलेंड को छोड़ देना चाहिए बेसबॉल अंडिया को गिफ्ट करके जाने चाहिए कि आप ही हमारे बाप माई बाप दादा सब कुछ हैं और आपको इस मुबारक बाद हो बहुत ज्यादा यह मैं समझती है